डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवाऊंगा एक्सरसाइज 11.3 class 8th ncert maths में से। ठीक है, तो इसमें हमें बच्चों क्या करना है, जो हमने प्रीवियस टू एक्सरसाइजेज में शेप्स पढ़ी थी, टू डी शेप्स थी वो, उनका हमने एरिया और पेरीमीटर निकाला था। यहाँ पर बच्चों हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें थ्री डी शेप्स के बारे में स्टडी करना है। थ्री डी शेप्स मीनिंग, जैसे यहाँ पे मैंने बना रखा है cuboid, ये डस्टर मेरे हाथ में है, तो ये एक एग्जाम्पल है cuboid का। ठीक है, जिसमें लेंथ है ये, ये इसकी ब्रेड्थ है और ये इसकी हाइट है। आप रूम में, अगर किसी में रूम में बैठ के देख रहे हैं तो रूम की लेंथ ब्रेड्थ हाइट होती है, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट, कितना रूम जो है वो ऊंचा है, चौड़ाई लंबाई और ऊंचाई, तीन चीजें होती हैं जिसमें थ्री डायमेंशनल जिसमें होती है एक्स वाई जेड एक्सिस, तो उसको हम बोलते हैं थ्री डी शेप। ठीक है, अब थ्री डी शेप में दो चीजें बच्चों हम निकाल सकते हैं, एरिया और वॉल्यूम। ठीक है, क्या क्या निकाल सकते हैं बच्चों, एरिया और वॉल्यूम। ठीक है, जैसे उसमें जो हमारी टू डी शेप थी उसमें हमने एरिया और पेरीमीटर निकाला था, यहाँ एरिया और वॉल्यूम की बात हम करेंगे। अब बच्चों इसमें डिफरेंस क्या है, एरिया होता है जैसे अगर हमें मान लीजिए इसका एरिया निकालना है तो एरिया का मीनिंग क्या होगा कि इसके सरफेस जो हमें दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ये वाले सरफेस जो है ये सरफेस कितनी जगह घेर रहे हैं, और एरिया हमेशा स्क्वायर मतलब मान लीजिए यूनिट मीटर है तो मीटर स्क्वायर, और वॉल्यूम आती है क्यूब में। वॉल्यूम क्या होती है, वॉल्यूम होती है इस शेप के अंदर कितना मटेरियल है, ठीक है, अंदर कितना मटेरियल है उसको हम बोलते हैं वॉल्यूम। ठीक है, अब मान लीजिए कमरे का मैं रूम का एग्जांपल देता हूं आपको। अगर आपको रूम में वॉल्स को पेंट करना है तो सिर्फ दीवारों की बात हुई ना, दीवारों पे आप पेंट करेंगे, बीच में पेंट थोड़ा ना भरेंगे हम कमरे के। लेकिन अगर कमरे के बीच में हवा की बात हो कि कमरे में कितनी हवा है, या फिर कमरे के बीच में आपने मान लीजिए कोई एक्स्ट्रा अमाउंट जो है मान लीजिए, या फिर आपके पास बॉक्स है उसमें आपने फ्लोर भर दिया, आटा भर दिया, ठीक है, तो वो उसके अंदर भरा जाएगा, दीवारों में नहीं चिपकाया जाएगा। ठीक है, तो अंदर जब भरने की बात हो वो, वो होती है वॉल्यूम। ठीक है, और जब सिर्फ उसके चारों तरफ जो सरफेसेस हमें दिखाई दे रहे हैं सिर्फ उनकी बात हो, सिर्फ उनकी बात हो, पेंट करना हो, जैसे इनको पेंट करना हो, तो वहां पे एरिया की बात होती है। बात समझ आ रही है, वॉल्यूम मटेरियल से रिलेटेड है। बात समझ आई, वॉल्यूम में मीटर क्यूब है, इसका मतलब तीन डायमेंशन हम लेंगे, एरिया में सिर्फ दो डायमेंशन से काम चल जाता है। अब अगर हमें वॉल्यूम निकालनी है, यहाँ पर हमारे पास शेप आएंगी, बहुत सी शेप आएंगी, ठीक है, सिलेंडर भी आएगा, लेकिन यहाँ पे जैसे जैसे हमारे पास क्वेश्चन आएंगे वैसे वैसे मैं आपको उनका बेसिक और साथ में फॉर्मूला भी समझाऊंगा। तो चलिए फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट में देखो हमारे पास दो शेप हैं, cuboid और क्यूब। Cuboid होता है जिसमें लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट अलग अलग हों, ठीक है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट अलग हो, मतलब सारी तीनों साइडें बराबर ना हो, जिसमें तीनों लेंथ ब्रेड्थ और हाइट तीनों बराबर हो उसको हम बोलते हैं क्यूब। जैसे जिससे आप लूडो खेलते हैं वो डाइस क्यूब का बेस्ट एग्जांपल है, ठीक है। और cuboid का एग्जांपल मेरे हाथ में है, ये डस्टर है, ठीक है, बुक है आपकी, है ना, रूम है, तो ये होते हैं क्यूब और cuboid. अब इसमें अगर हमें इसका अभी यहाँ पे देखो जैसे हमें वॉल्यूम निकालनी है तो वॉल्यूम का फॉर्मूला मैं बताता हूँ आपको। Cuboid की वॉल्यूम जो होती है बच्चों उसका फॉर्मूला होता है एल बी H. Multiply ना भी लिखो, इसको ऐसे लिखते हैं एल बी एच, इसका मतलब length multiply breadth multiply height. और यहाँ पे क्यूब है, क्यूब की साइड को लेंथ ब्रेड्थ हाइट की जगह, क्योंकि सारी साइडें बराबर होती हैं तो इसको ए नाम दिया जाता है, ए, ठीक है, क्योंकि तीनों साइडें बराबर होती हैं। तो इसकी वॉल्यूम जो है बच्चों, इसकी वॉल्यूम को हम लिखते हैं ए क्यूब। ए क्यूब का मीनिंग क्या है, A multiply A multiply A, A को तीन बार मल्टीप्लाई, और ए क्या है इसकी साइड, तो हम साइड को तीन बार मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये कंसेप्ट था हमारा। अब हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को, स्टेटमेंट को अच्छे से रीड करते हैं। देखो इसमें क्या है, there are two cuboidal boxes such as shown in figure, adjoining figure था, तो एडजॉइनिंग फिगर है हमारे ये वाले, इनमें हमारे पास ये दो शेप दी गई हैं। Which box require lesser amount of material to make. अब देखो मटेरियल की बात हुई ना यहाँ पे, किस बॉक्स को बनाने में कम मटेरियल जो है वो यूज होगा, तो उसके लिए हम जो है क्या निकालेंगे, इनकी वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम हम फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट वाले के लिए अब हम निकालेंगे इनकी वॉल्यूम। तो सोल्यूशन में हम देखते हैं क्या करना है हमें। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे volume of, volume of cuboid. Cuboid की वॉल्यूम का फॉर्मूला मैंने आपको बताया एल बी एच। तो लेंथ कितनी है 60, ब्रेड्थ कितनी है 40, इसको लेंथ बोलते हैं, इसको ब्रेड्थ और इसको हाइट, ठीक है। तो 40 मल्टीप्लाई 50। अब इसको मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, 1 2 3, 3 0 एज it is लिख दो, ठीक है। उसके बाद फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स जा वन ट्वेंटी, तो वन ट्वेंटी ये आ गया। तो ये मीटर क्यूब में आपने लिखना है, ठीक है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब सेकंड वाली जो शेप है हमारी, यहाँ लिखेंगे volume of, volume of cube. Cube की वॉल्यूम क्या होती है, A cube, means side multiply side multiply side. तो ये हो जाएगा फाइव, फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, और साथ में one two three zero, one two three और मीटर क्यूब। अब आप देख लीजिए कौन बड़ा है इनमें से, ज़्यादा है ये वाली स्टेटमेंट। तो हमें बताना था किसको लेसर अमाउंट चाहिए। हम यहाँ पे लिखेंगे, इनके डायग्राम के नंबर दे रखे हैं ए और बी, तो हम यहाँ लिखेंगे figure A required lesser amount, lesser amount of material, ठीक है। इस तरह से आपका हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं, a suitcase with measure 80, 48 and 24 centimetre. अब जब भी इस तरह से आपको डायमेंशन दी गई हो, इसका मतलब क्या होता है, फर्स्ट है लेंथ, सेकंड है ब्रेड्थ और नेक्स्ट है height. Is to be covered with a tarpaulin cloth. एक क्लॉथ के साथ उनको कवर करना है। अब जब भी मान लीजिए ये आपका सूटकेस है, तो इसको जब कवर करोगे तो बाहर बाहर से कवर करोगे ना, इसके अंदर थोड़ी कवर भरेंगे हम, तो बाहर वाले सरफेस के ऊपर कवर करना है, इसका मतलब एरिया हमें निकालना है, ठीक है। तो एरिया निकालना है, फिर क्या करना है, how much metre, कितने metre of tarpaulin cloth of width. अब इसकी विड्थ दे रखी है, जैसे कपड़ा जो होता है इस तरह से होता है ना, रोल होता है कपड़े का। अब इसकी जो विड्थ है वो तो 96 मीटर है, तो कितना ये लंबा, कितना लंबा हमें कपड़ा ये चाहिए, तो वो हमें बताना है, ठीक है। तो मतलब इसका एरिया हमें अगर एरिया पता चल जाए इस कपड़े का कितना एरिया चाहिए, तो वहाँ से हम लेंथ इंटू ब्रेड्थ वाले फॉर्मूले से इसको निकाल सकते हैं। अब हमें जो चाहिए वो क्या, require to cover 100 such suitcases, इस तरह के 100 सूटकेस को कवर करवाना है। तो cuboid शेप में होता है सूटकेस, ठीक है, इस शेप में। अब इसका जो लेंथ ब्रेड्थ और हाइट है वो हमें गिवन है, ठीक है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट गिवन है, तो हम इसका एरिया निकालेंगे, क्योंकि जितना एक, एक सूटकेस का एरिया आएगा फिर उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड सूटकेस का एरिया आ जाएगा। अब जितना वो एरिया है उतना ही तो कपड़ा लगेगा, ठीक है, उतना ही एरिया हमें कपड़े का चाहिए, तो वहां से हम ये निकालेंगे। अब हम सबसे पहले तो लिखेंगे area of one suitcase, area of one suitcase, एक सूटकेस का एरिया। अब cuboid के टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है बच्चों two into L B plus B H plus H L, ये फॉर्मूला आपने ध्यान रखना है। L length B breadth, length breadth की मल्टीप्लाई, फिर ब्रेड्थ हाइट की, और फिर हाइट और लेंथ की। अब यहां से देखते हैं टू, थोड़ा इधर लिख लेते हैं, टू इंटू एल और बी, लेंथ और ब्रेड्थ कितनी है, eighty multiply forty eight plus B H forty eight multiply twenty four, forty eight multiply twenty four plus H L twenty four multiply eighty, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते हैं, टू इंटू एटी और फोर्टी एट को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एट फोर जीरो, ठीक है, मल्टीप्लाई करके आपने देख लेना है। प्लस इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा one thousand one hundred fifty two, plus इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा वन नाइन टू जीरो, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ से बच्चों क्या हो गया, is equal to two multiply, इन सबको प्लस करते हैं, इन सबको अगर आप प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा आपका सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेल्व, यही आएगा ना, हाँ यही आ जाएगा, ठीक है, सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेल्व। अब इसको टू से जब मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि टू हमारे फॉर्मूले वाला टू है ये, जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा thirteen thousand eight hundred twenty four metre square, है ना, हाँ करके देख लेना यही आएगा, ठीक है। तो ये आ गया टोटल एरिया जितना हमें कपड़ा चाहिए। यहाँ पे लिखेंगे हम area of, area of cloth या फिर टर्पलिन जो भी है ये गिवन है, इसका एरिया जो है वो भी कितना एरिया लगेगा, जितना वो एरिया है उतना ही तो कपड़ा लाना पड़ेगा हमें। तो यहाँ लिखेंगे हम thirteen thousand eight hundred twenty four metre square, ठीक है। अब ये तो था बच्चों, सॉरी एक चीज़ हम यहाँ पे रह गई हमारी, वो था हंड्रेड सच सूटकेसेस, ये तो वन सूटकेस का है एरिया, तो यहाँ पे पहले हम लिखेंगे area of, of hundred suitcases, hundred suitcase का एरिया कितना आ जाएगा, thirteen thousand eight hundred twenty four multiply hundred metre square, ठीक है। अब ये एरिया टोटल एरिया है हमारे पास। अब हम वो लाइन लिखेंगे बच्चों, area of tarpaulin, tarpaulin is equal to thirteen thousand eight hundred twenty four multiply hundred, ठीक है। अब इसका टारपलिन जो है वो क्लॉथ तो रेक्टेंगुलर शेप में होगा इस तरह से, ठीक है। लेंथ उसकी हमें पता नहीं है, वो हमें निकालनी है लेंथ, और ब्रेड्थ इसकी है नाइन्टी सिक्स मीटर। तो हम यहाँ लिखेंगे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ जो है वो है 96 इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, 13,824 मल्टीप्लाई 100। अब 96 इधर मल्टीप्लाई में है, इसको अगर हम शिफ्ट करते हैं नीचे तो ये डिवाइड में जाएगा, तो यहाँ से ये चला जाएगा डिवाइड में, ठीक है। अब इसको आपने कैंसिल करना है, कैंसिल जब ये होगा तो 12 की टेबल पे हम इसको कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पे कहाँ करें स्पेस खाली, ठीक है, यहाँ पे कर देते हैं, अ, 13,824 मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाई 96, ठीक है। अगर 12 पे नहीं करना आता तो पहले 4 पे कर सकते हो, 8 पे कर सकते हो, मैं 12 पे करता हूँ। 12 8 जा 96, फिर 12 पे करते हैं, 12 वन जा 12, फिर यहाँ बच जाएगा 18, 12 वन जा 12, 6 62, 12 5 जा 60 और 12 टू जा 24, ठीक है। अब 8 पे कैंसिल करोगे तो 144 आ जाएगा, 144 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे 144 और साथ में ये आ गया सेंटीमीटर में आएगा, सॉरी यहाँ पर जो है सेंटीमीटर था, है ना, तो यहाँ पे भी हम सेंटीमीटर स्क्वायर ही लगाएंगे और यहाँ पे भी सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये आंसर जो आएगा हमारा one था-, अ, 14,400 सेंटीमीटर आएगा। अगर आप इसको मीटर में लिखना चाहें तो 100 से डिवाइड करके मीटर में आ जाएगा हमारा 144 मीटर, ठीक है। दोनों में से कोई भी आंसर लिख दीजिए तो दोनों सही है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, find the side of a cube whose surface area is 600 metre square. एक क्यूब है, क्यूब होता है इस तरह से जिसकी सभी साइडें बराबर होती हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्यूब है। अब क्यूब की जो साइड है वो हमें निकालनी है। अगर इसका surface area, surface area 600 metre square हो तो यहाँ पे लिखते हैं surface area of cube, cube का सरफेस एरिया कितना है 600 मीटर स्क्वायर। अब इसके सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर। ऐसा क्यों? क्योंकि ए स्क्वायर का मीनिंग है साइड मल्टीप्लाई साइड। अब ये देखो हर एक इसका जो फेस है वो एक स्क्वायर है, ठीक है। स्क्वायर का एरिया फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर। अब क्यूब में 6 तक होते हैं, जैसे आप लूडो खेलते हैं उसमें आपने देखा होगा मैक्सिमम काउंटिंग कहाँ तक होती है, 6 तक, क्योंकि 6 फेस होते हैं, इसलिए एक फेस स्क्वायर का एरिया ए स्क्वायर और 6 फेसेस हैं, इसलिए हमने सिक्स ए स्क्वायर इस फॉर्मूले को बनाया है। तो हम यहाँ पे इसी फॉर्मूले का यूज करेंगे, six A square is equal to 600। अब ए स्क्वायर के साथ 6 मल्टीप्लाई में है, राइट में शिफ्ट करेंगे तो डिवाइड में, कैंसिल करेंगे तो सिक्स वन जा सिक्स हंड्रेड आ गया। तो ए स्क्वायर की वैल्यू बच्चों आपकी आ गई 100। अब स्क्वायर है, इसको शिफ्ट करेंगे राइट में तो स्क्वायर रूट बन जाता है, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं स्क्वायर रूट बोथ साइड, ठीक है। तो ये 100 का, 100 को हम लिख सकते हैं 10 मल्टीप्लाई 10, और स्क्वायर रूट में जब पेयर हो तो उसमें से एक लिया जाता है, तो 10 मीटर हमारी साइड आ गई, ठीक है। और देखो, अ, Rukhsar painted outside of a cabinet of measure 1 metre, 2 metre, 1.5 metre. पहले भी मैंने आपको बताया था इस तरह से जब डायमेंशन दी हो, फर्स्ट लेंथ, सेकंड ब्रेड्थ और नेक्स्ट हाइट। तो यहाँ पे इस तरह से कैबिनेट आपका डायग्राम दिया गया है। ये इसकी लेंथ है, ये हाइट है और ये ब्रेड्थ है। तो इसका आउटसाइड बाहरी सरफेस, जैसे मान लीजिए ये कैबिनेट है इस तरह की cuboid, तो बाहरी सरफेस को पेंट किया जाता है। तो क्या होता है, How much surface area did she cover if she painted all except the bottom of cabinet. मान लीजिए ये कैबिनेट है आपका, ठीक है, अब ये कैबिनेट है, ये इसका टॉप, ये दोनों साइड, ये फ्रंट, ये बैक, बॉटम हो गया ये वाला। तो इस सरफेस में देखो कौन कौन सी चीज़ें आती हैं नीचे वाले सरफेस में, एक तो आती है लेंथ और एक आती है ब्रेड्थ। तो मतलब एल बी जो है वो उसने पेंट नहीं किया, ठीक है। टोटल सरफेस एरिया का एग्जाम्पल क्या होता है, यहाँ पे लिखेंगे एरिया she covered, कितना एरिया उसने कवर किया। तो वो कैसे आएगा बच्चों, वैसे तो होना था टोटल सरफेस एरिया तो होता है two into L B plus B H plus H L, लेकिन जो बॉटम उसने पेंट नहीं किया, नीचे वाला हिस्सा पेंट नहीं किया, तो वो हिस्सा हम माइनस कर देंगे। अब इस हिस्से की डायमेंशन, इस हिस्से की डायमेंशन क्या आएगी, लेंथ और ब्रेड्थ, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो ये नीचे, क्योंकि नीचे वाले सरफेस को अगर आप ऐसे करके देखोगे तो रेक्टेंगुलर सरफेस हमें दिखेगा, रेक्टेंगुलर है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ को मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस करेंगे एल बी, ठीक है। आपको जैसे रूम वाला अगर कोई समय आएगा तो छत को अगर पेंट नहीं करें तो तब भी एल बी ही माइनस करना है। तो यहाँ पे फॉर्मूला बनेगा two into L B, length into breadth. Length कितनी है, टू मीटर, लेंथ है हमारी टू मीटर और ब्रेड्थ है वन मीटर। यहाँ लिखेंगे two multiply one plus B H, breadth और हाइट, ब्रेड्थ है वन और into one point five, sorry bracket नहीं लगेगी अभी, plus H L, H L height और लेंथ, तो ये हो जाएगा one point five into two minus L B, L B कितना है टू मल्टीप्लाई वन, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, तो ये आ जाएगा बच्चों टू, यहाँ से टू वन जाए टू प्लस वन पॉइंट फाइव को वन से वन से किसी को भी करो सेम ही आता है, वन पॉइंट फाइव प्लस यहाँ पे टू से करेंगे तो थ्री आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि वन फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी आता है, वन पॉइंट फाइव को करेंगे तो थ्री पॉइंट जीरो आ जाएगा, पॉइंट के बाद जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती तो थ्री आ जाएगा, प्लस सॉरी माइनस करना है हमें, माइनस करेंगे माइनस टू, टू वन जा टू, ठीक है। अब हमें क्या करना है बच्चों, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई, इनको प्लस करते हैं, three plus two five, five में वन पॉइंट फाइव को प्लस कैसे करना है, फाइव पॉइंट जीरो लिख के, five point zero one point five, तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ हम लिखेंगे सिक्स पॉइंट फाइव माइनस टू, तो इनको मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स फाइव टू जो थर्टीन आ जाएगा, थर्टीन पॉइंट जीरो, लेकिन पॉइंट के बाद जीरो लिखने की जरूरत नहीं होती है, तो माइनस कर देंगे टू, तो इलेवन मीटर स्क्वायर एरिया हमें पेंट करना पड़ा, ठीक है। इस तरह से ये होगा। स्टेटमेंट देखते हैं, Daniel is painted the walls and ceiling of a cuboidal hall. एक क्यूबॉइडल हॉल जैसा कि हमारा कमरा होता है, उस तरह के कमरे की एक तो दीवारें पेंट कर रहा है और एक सीलिंग होता है छत, ठीक है, फर्श को पेंट नहीं कर रहा है। तो क्या ध्यान देने की बात क्या है, सिर्फ दीवारों को और छत को लेना है, बेस जो होगा, फ्लोर जो होगा, उसका एरिया हम बीच में से हटा देंगे, ठीक है, फ्लोर को पेंट नहीं करना है। विद लेंथ ब्रेड्थ हाइट, और लेंथ ब्रेड्थ हाइट हमें दे रखी है, तो यहाँ पे हम एक डायग्राम बनाते हैं cuboid वाला, ठीक है, इस तरह से डायग्राम हम बनाते हैं। इसकी लेंथ है 15 मीटर, ब्रेड्थ जो है 10 मीटर और हाइट है 7 मीटर। ठीक है, ये लेंथ ब्रेड्थ हाइट हो गई इसकी। अब इसके जो फर्श है उसको पेंट नहीं करना है, तो छत और फर्श का एरिया हमेशा क्या आता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। छत और फर्श में लेंथ और ब्रेड्थ आती है, हाइट नहीं आती। हाइट किसमें आती है, हाइट दीवारों में आती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, दीवारों में हाइट आती है, छत में और फर्श में हाइट नहीं आती, ये सिर्फ लेंथ और ब्रेड्थ से बने होते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, from each can 100 metre square area is painted, मतलब एक कैन जो लेके आते हैं पेंट का, उसमें से हम सिर्फ 100 मीटर स्क्वायर एरिया को एक कैन पेंट करता है, तो टोटल एरिया के लिए कितने कैन चाहिए। तो पहला काम तो हमारा यही होगा ना कि एरिया कितना है जिसको हमें पेंट करना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन में बच्चों क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो लिखेंगे एरिया टू बी पेंटेड, कितना एरिया हमें पेंट करना है। और एक बात जरूर बच्चों, ये डायग्राम जरूर बनाया करें साथ में जब भी इस तरह के एरिया वाले क्वेश्चन करें। एरिया टू बी पेंटेड क्या है, total area minus area of floor. ठीक है, इस तरह से आपने लिखना है। अब टोटल एरिया क्या होता है बच्चों, two into L B plus B H plus H L. ठीक है, माइनस करेंगे, एरिया ऑफ फ्लोर क्या आ जाएगा, एल बी। ठीक है, अब फॉर्मूले में रखते हैं वैल्यूज को, एल बी लेंथ और ब्रेड्थ 15 और 10, यहाँ लिखेंगे 15 multiply 10 plus breadth height, breadth ये हाइट ये 10 multiply 7 plus height length 7 multiply 15। ठीक है, minus L B, L B कितना है 15 मल्टीप्लाई 10। ठीक है, बात समझ आ रही है सबको। अब इसको सॉल्व कर देते हैं, 15 10 जा 150 plus 70 plus 105 minus 150। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, 2 मल्टीप्लाई, इनको प्लस करते हैं तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड हो जाएगा twenty five, three hundred twenty five minus one fifty, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, आपने नीचे करना है, मैं इक्वल में इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि स्पेस नीचे फिर कम हो जाएगा। तो two into three twenty five करेंगे, सिक्स फिफ्टी माइनस वन फिफ्टी, तो ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड मीटर स्क्वायर। इतना एरिया हमें टोटल पेंट करना है। अब 100 मीटर स्क्वायर के लिए कितने कैन चाहिए, 1, तो यहाँ लिखेंगे 100 metre square area needed 1 can, तो यहां लिखेंगे 1 metre square area needed 1 by hundred can, तो 500 metre square area needed 1 by hundred multiply 500, zero से जीरो कैंसिल हो जाएंगे तो आंसर आ जाएगा 5 कैंस। 5 कैंस में सारा कमरा जो है वो पेंट हो जाएगा फर्श को छोड़कर। ठीक है,
वीडियो में बच्चों हमने कंप्लीट किया हमारी एक्सरसाइज।
11.3 के फर्स्ट 5 क्वेश्चंस को। ठीक है, नेक्स्ट जो 5 है वो हम नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट करेंगे, जिसका लिंक आपको एंड में मिल जाएगा। तो आपको बच्चों अगर हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।